हेलो दोस्तों, देखिए DOW JONES यहाँ पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में फ्राइडे को 2.12% अप था, लगभग 700 पर, 700 पॉइंट्स की यहाँ पर एक जंप देखी गई थी। क्या ये एक बिगिनिंग है BULL MARKET की? क्या BULL MARKET यहाँ पर दोबारा लौटता हुआ नजर आ रहा है? क्योंकि अगर हम बात करें 2021 से जिस तरीके से मार्केट एक दो साल यहाँ पर गिरती हुई नजर आई, फिर साइडवेज चलती हुई नजर आई, यहाँ पर इंडिकेशन आ रहे हैं कि यहाँ पर BULL MARKET दोबारा हो सकती है। तो इसी से रिलेटेड आज हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं। और BULL MARKET में आपको सबको पता ही है कि यहाँ पर पैसे किस तरीके से बनते हुए नजर आते हैं, लोगों के पोर्टफोलियो चार चार पाँच पाँच दस दस गुना होते हुए नजर आते हैं। तो क्या हमें स्टे इन्वेस्टेड रहना चाहिए, क्या हमें यहाँ पर अपना पैसा STOCK MARKET में डालना चाहिए, इसी से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा ताकि इस तरीके के वीडियो आपको मिलते रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और जितना हो सके सीखना है। सीखने के लिए वीडियोस और दूसरा हमारा ये number double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पे कांटेक्ट करके आप हमारे इस कोर्स का हिस्सा बन सकते हैं, जहां पर हम basics to advance STOCK MARKET सिखाते हुए नजर आते हैं, टेक्निकल भी सिखाते हैं, रिसर्च भी सिखाते हैं, कब लेना है कब बेचना है, किस मार्केट में लेना है, दुनिया की किसी भी मार्केट में। इसके बाद यहाँ पर काम करिएगा, पैसा बनेगा। 17,500 का कोर्स है और बहुत जल्दी फीस दो सौ, अ, ट्वेंटी थाउजेंड होने वाली है, तो आप इसका फायदा उठा सकते हैं। और किस तरीके से हम यहाँ पर स्टॉक्स देते हुए नजर आते हैं और वो भागते हुए नजर आते हैं, ओके, ये पूरा ज्ञान यहाँ पर मिलेगा। स्ट्रेटेजी जो मैं यूज करता हूँ, ऑनलाइन नोट्स, वो सब आपको यहाँ पर पता चलती हुई नजर आएगी। तो यहाँ पर आप इस कोर्स का हिस्सा बन सकते हैं। इसके अलावा WhatsApp group है, बारह सौ रुपये पे करके पर मंथ यहाँ पर आप हमारे स्टॉक मार्केट ग्रुप का हिस्सा बन सकते हैं, मतलब WhatsApp group का, जहाँ पर देखिए शेयर किस तरीके से भागते हुए नजर आते हैं आपके सामने है। और ऐसे स्क्रीनशॉट मैं पहली बार नहीं, हर बार यहाँ पर दिखाता हुआ नजर आता हूँ। और ये आप जब ऐड हो गए तो आपको भी पता चलेगा कि स्टॉक्स हमारे इसी तरीके से भागते हुए नजर आते हैं। और बाइंग सेलिंग की हम रिकमेंडेशन देते नहीं है। और किसी का पोर्टफोलियो अगर बड़ा है और हमारे साथ मिलके काम करना चाहता है तो इन्हीं नंबरों पे यहाँ पर कॉन्टैक्ट करिए। हमारी मेंबरशिप है, ओके, प्रीमियम मेंबरशिप है, जहाँ पर आप काम मिलके काम करेंगे तो आपको भी फायदा होता हुआ नजर आएगा, साथ में हमें भी होता हुआ नजर आएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो आपने देखा है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में किस तरीके से DOW JONES ने यहाँ पर 2.12% की यहाँ पर तेजी करते हुए नजर आया और इसके अगेंस्ट में हम देखते हुए नजर आए NASDAQ. तो NASDAQ के यहाँ पर हम बात कर रहे हैं तो NASDAQ में 1.07% लगभग 140% की यहाँ पर तेजी होती हुई नजर आई। तो आज हम इसी से रिलेटेड बातें करने वाली है और हम यहाँ पर देखने वाले हैं कि क्या यहाँ पर मार्केट में एक तेजी यहाँ पर अब आती हुई दिखाई देगी। तो देखिए कुछ दिन पहले जब DEBT CEILING से रिलेटेड बातें चल रही थी, जो कि अब पूरी तरीके से यहाँ पर खत्म हो चुका है, ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर यूएस डिफॉल्ट करने वाला था, बट आपको पता होना चाहिए यूएस है, ओके, यहाँ पर सबसे strongest economy as well as अगर हम बात करें इसकी, इस कंट्री की तो सुपर पावर में नंबर वन आता है, तो ये किसी भी तरीके से डिफॉल्ट नहीं करने वाला, कहीं ना कहीं से ये सब चीज़ें अरेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Joe Jones sign debt limit bill avoid US default, तो यूएस डिफॉल्ट यहाँ पर होने से बच गया है। इसी की वजह से आप देखेंगे कि Dow Jones as well as Nasdaq यहाँ पर अच्छी तरीके से भागते हुए नजर आए। तो क्या यहाँ पर अब BULL MARKET दोबारा आ सकती है? क्या यहाँ पर शेयर बाजार अच्छे खासे तरीके से भाग सकता है? तो इसी का एग्जाम्पल हम यहाँ पर लेते हुए नजर आएँगे। तो जैसे यहाँ पर मार्केट गिर रही थी तो यहाँ पर सपोर्ट नजर आ रहा था और मैं अपने जितने भी मेरे क्लाइंट्स हैं मैं उन्हें कह रहा था कि घबराने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर से ये डेड कैट बाउंस है, थोड़ा सा यहाँ पर सॉरी डेड कैट बाउंस थी, थोड़ी सी यहाँ पर रिट्रेसमेंट है, जैसी रिट्रेसमेंट यहाँ पर खत्म होगी ये शेयर यहाँ पर भाग, भागता हुआ नजर आएगा। तो देखिए यहाँ से गिरा, एक सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेके कुछ दिन यहाँ पर कंसोलिडेट करके यहाँ पर two point two one two percent की यहाँ पर तेजी होती हुई नजर आई। अब देखिए बहुत टाइम से इस रेंज में ये क्या कर रहा है, DOW JONES घूमता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। और मुझे क्या नजर आता है, मुझे नजर आता है इस बार ये चौंतीस हजार दो सौ सत्ताईस का लेवल क्रॉस करेगा, एनी हाउ क्रॉस करेगा। और जैसे ही ये क्रॉस करेगा तो यहाँ पर आपको पता है कि इसका नेक्स्ट टारगेट क्या है। फिर ये यहाँ पर सबसे पहले 35,600 के आसपास और फिर उसके बाद ये 36,000 और 37,000 के जो इसका ऑल टाइम हाई है यहाँ तक जाता हुआ नजर आएगा। तो शायद ये इस बार यहाँ पर टच करेगा और उसके बाद थोड़ी सी रिट्रेसमेंट लेके फिर दोबारा भागता हुआ नजर आ सकता है, ये मुझे यहाँ पर नजर आता है। तो DOW JONES आपको समझ में आ रहा है कि यहाँ पर कभी भी यहाँ पर ब्रेकआउट आता हुआ दिखाई देगा और यहाँ पर एक तेजी होती हुई दिखाई देगी। जब नेक्स्ट यहाँ, यहाँ पर तेजी होगी तो आपको पता है कि NASDAQ में भी तेजी होगी। आप यहाँ पर देख रहे हैं कि किस तरीके से NASDAQ यहाँ पर भागता हुआ नजर आ रहा है। NASDAQ यहाँ पर ऑलरेडी सेकंड स्टेज और यहाँ पर BULL MARKET में यहाँ पर नजर आ रहा है, आप देख सकते हैं। और इसमें सपोर्ट कहाँ पर नजर आता है, 15,228। बट यहाँ पर ये रुकने नहीं वाला है, हो सकता है यहाँ पर टच करके इसे ओके इस पर्टिकुलर लेवल को टच करके ये थोड़ा सा रिट्रेस हो, दोबारा यहाँ पर पाँच सौ हजार पॉइंट की गिरावट और उसके बाद जब ये दोबारा भागता हुआ नजर आएगा तो ये अपने ऑल टाइम हाई की तरफ जा रहा है। तो इसे आपको डरने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर रहने की जरूरत है इस पर्टिकुलर मार्केट में और यहीं पर ही पैसा आपका बनता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर भी तेजी हो रही है। तो अब आप सोच रहे होंगे मैं NASDAQ और DOW JONES की बातें क्यों कर रहा हूँ, हम तो यहाँ पर इंडियन मार्केट में पैसा लगाते हैं, तो उसी पे मैं आ रहा हूँ। मैं इसका एग्जाम्पल लेके आपको समझाने वाला था कि किस तरीके से देखिए DOW JONES और एज वेल एज NASDAQ ऊपर की तरफ भागते हुए नजर आ रहे हैं। और यहाँ पर अगर मैं आपको एक चीज दिखाऊं तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि DOW JONES जो अमेरिकन मार्केट है और जो इंडियन मार्केट है हमेशा पैरेलली साथ-साथ यहाँ पर चलती हुई नजर आती है। तो उसी के लिए जब यहाँ पर इंडियन मार्केट ऑलरेडी यहाँ पर ऑल टाइम हाई के आसपास चल रही है और DOW JONES पीछे चल रहा है, तो ऐसा नहीं होने वाला। ये देखिए यहाँ पर हमारी जो यहाँ पर जो हमारी मार्केट है, ठीक है, सॉरी DOW JONES से ही कंपेयर कर, हाँ, ठीक है।
तो यहाँ देखिए जो हमारी मार्केट है, हमारी मार्केट ऑल टाइम हाई पे चलती हुई नजर आ रही है, बट DOW JONES की बात करें तो वो यहाँ पर नीचे चलता हुआ नजर आ रहा है। तो ऐसा नहीं होने वाला, ये भी साथ साथ ऊपर चलेगा, DOW JONES के साथ साथ यहाँ पर चलता हुआ नजर आता है। यहाँ पर हिस्ट्री को आप देखना चाहे तो यहाँ पर देख सकते हैं हिस्ट्री किस तरीके से चलती हुई नजर आ रही है। तो यही बात मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ। तो यहाँ पर जब बात चल रही है कि DOW JONES ऊपर जाएगा तो यहाँ पर निफ्टी 50 को भी ऊपर ही साथ साथ यहाँ पर साइमल्टेनियसली जाना पड़ेगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि निफ्टी ऑल टाइम हाई पे की तरफ यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही है। जैसे NASDAQ परफॉर्म कर रहा है इसी तरीके से निफ्टी 50 परफॉर्म कर रही है। एक यहाँ पर सपोर्ट लेती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर 18,000 का लेवल, यहाँ पर एक क्रूशियल लेवल है 18,700 और 900 का लेवल, यहाँ पर ये टच करके थोड़ा सा रिट्रेस लेगी। इतने में DOW JONES भी ऊपर आता हुआ दिखाई देगा और फिर ये दोनों भाई साथ साथ चलते हुए नजर आएंगे और एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देके यहाँ पर BULL MARKET की शुरुआत होगी। और जैसे कि हम यहाँ पर पहले ही बता चुके हैं कि लगभग लगभग इक्कीस हजार और छब्बीस हजार के लेवल आने वाले टाइम में यहाँ पर निफ्टी 50 दिखाता हुआ नजर आएगा। निफ्टी 50 तो यहाँ पर बात करें अभी पीछे है, ठीक है, बट मिड, NIFTY MIDCAP आप देखोगे <clears throat> सॉरी, तो NIFTY MIDCAP देखोगे तो NIFTY MIDCAP ऑलरेडी यहाँ पर ब्रेकआउट दे चुका है और ऑल टाइम हाई पे अपने चलता हुआ नजर आ रहा है। हाँ, थर्टी थ्री, हाँ, थर्टी फोर थाउजेंड को इसने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में टच किया है, ठीक है, और हो सकता है यहाँ से थोड़ा सा रिट्रेसमेंट ले नीचे आए, ठीक है, ते-, लगभग लगभग अगर हम बात करें 33,300, लगभग 600-700 पॉइंट नीचे आ सकता है और इसके बाद इसमें एक बाउंस बैक होगा जो कि इसे बहुत ऊपर के लेवल की तरफ यहाँ पर लेके जाता हुआ दिखाई देगा। तो अगर हम यहाँ पर ओवरऑल बात करें तो कहाँ तक ये NIFTY MIDCAP जा सकता है, तो उसकी भी हम, हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो उसकी अगर हम बात करते हैं तो लगभग लगभग हमारा जो मिड, मिड कैप है, मिड कैप लगभग लगभग यहाँ पर 41,000 के लेवल को यहाँ पर टच कर सकता है। तो 34,000 का लेवल यहाँ पर चल रहा है 34,000 के आसपास का, तो अभी 7,000 का और भी ज्यादा अपसाइड यहाँ पर दिखाई देती है। और यहाँ पर अगर हम ओवरऑल बात करें तो लगभग लगभग 20% इंडेक्स में यहाँ पर निफ्टी मिड कैप यहाँ पर भागता हुआ नजर आ सकता है। इसके अलावा हम देखें तो स्मॉल कैप ने अभी तक ऑल टाइम हाई टच नहीं किया है, बट धीरे धीरे आप यहाँ पर देख रहे होंगे ये ब्रेकआउट पे ब्रेकआउट देता हुआ नजर आ रहा है। इसमें थोड़ी सी नेगेटिव कैंडल बनती हुई नजर आई है जो कि इसे थोड़ा सा रिट्रेस कर सकती है। तो एक हज-, दस हजार एक सौ इक्यासी को टच करके ये दोबारा ऑल टाइम हाई की तरफ बढ़ेगा। तो पहला टारगेट इसका 11,000 है, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पर ये शेयर, अ, ये जो इंडेक्स है, अ, 11,800 की तरफ बढ़ेगा, ओके, 12,000 की तरफ बढ़ेगा और फिर ये भागता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर देखिए DOW JONES यहाँ पर NIFTY SMALLCAP है और ज-, हम यहाँ पर शेयर कौन से देते हुए नजर आते हैं, स्मॉल कैप मिड कैप, और स्मॉल कैप मिड कैप देते हुए नजर आ रहे हैं। तो स्मॉल कैप में इतनी बड़ी रैली अभी बाकी है, तो स्मॉल कैप जब यहाँ पर भागते हुए नजर आएंगे तो आपके पैसे स्मॉल कैप में बनेंगे। ओके, निफ्टी 50 में अभी शायद कंसोलिडेशन हो सकता है, मिड कैप थोड़ा सा नीचे आ सकता है, बट स्मॉल कैप यहाँ पर ऊपर की तरफ भागता हुआ नजर आ रहा है। तो ये इंडिकेशन है शायद कि यहाँ पर एक अच्छी खासी तेजी हो सकती है। उसका थोड़ा सा नीचे आके दोबारा भागता हुआ नजर आएगा और यहाँ पर NIFTY MIDCAP फिर हम बाद में एनालिसिस करेंगे NIFTY SMALLCAP का कि यहाँ पर कितना टारगेट दे सकता है, बट फिर भी मैं आपको एक अगर अंदाजा लगाऊँ इन सभी चीज़ों के अलावा तो ये मुझे यहाँ पर नजर आता है कि निफ्टी जो स्मॉल कैप है यहाँ पर एक नया नया हाई जब बनाएगा तो ये शेयर, ये जो इंडेक्स है लगभग लगभग पंद्रह हजार और सोलह हजार के लेवल को टच करेगा, जो यहाँ से लगभग छह हजार पॉइंट ऊपर है। ओके, आने वाले लग सकता है इसमें एक दो साल, तीन साल, पाँच साल लग सकते हैं, बट ये जब भागेगा तो ऑब्वियसली बात है स्मॉल कैप मिड कैप और ही कहीं लेवल पर होंगे। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, बट मुझे यहाँ पर एक BULL MARKET नजर आती है। जिस तरीके से DOW JONES यहाँ पर काम कर रहा है, NASDAQ क्या काम कर रहा है, और हमारे मिड कैप्स और मिड कैप, स्मॉल कैप और लार्ज कैप जिस तरीके से काम कर रहे हैं, मुझे लगता है कि एक एक BULL MARKET यहाँ शुरू होने वाली है। लंबा कंसोलिडेशन दो साल का हो चुका है और एक अच्छी खासी तेजी कभी भी कुछ महीनों में या कुछ दिनों में यहाँ पर आप, आपको देखती हुई नजर आएगी। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और यहाँ पर हमारे course as well as WhatsApp group का हिस्सा बन सकते हैं और हमारे साथ काम करना है तो काम कर सकते हैं, जहाँ पर मैं वीडियो बनाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से हमारे शेयर भागते हुए नजर आते हैं और अच्छा खासा पैसा आपका बन सकता है। So thank you so much, God bless.